इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि ipl भारतीय टीम की कमान पाने के लिए सबसे बड़ा मंच होता है। इस बात से आप भी इनकार नहीं कर सकते। हां, अगर आपको कुछ थोड़ा बहुत खेद है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर दाग दीजिएगा कि क्या सच में ipl का मंच भारतीय टीम की कमान पाने के लिए सबसे बड़ा मंच है या फिर कुछ अन्य विकल्पों पर भी बीसीसीआई गौर फरमाता है। अगर हाल फिलहाल की बात करें तो जो Virat Kohli से rohitsharma का ट्रांजिशन हुआ है कप्तानी का, वो सिर्फ और सिर्फ ipl की बदौलत हुआ है। शायद ipl न होता तो विराट ही अभी भारतीय टीम के कप्तान होते, क्योंकि भारतीय टीम की कप्तानी की बात करें, Virat Kohli के दौर की बात करें तो टेस्ट cricket में बहुत बड़े-बड़े कारनामे भारतीय टीम ने उनकी अगुवाई में किया है। उसके बाद वनडे cricket या T20 फॉर्मेट देखें तो बहुत बुरी कप्तानी नहीं थी Virat Kohli की। ऐसा नहीं था कि उनका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत बुरा था, धोनी से बेहतर उनके एवरेज परसेंटेज विन थे। उसके अलावा अगर हम 2019 की जर्नी की बात करें तो सेमीफाइनल तक का सफर, चैंपियंस ट्रॉफी की जर्नी की बात करें तो फाइनल तक का सफर। अब एक बुरा दिन, उसके आधार पर आप ये नहीं कह सकते कि Virat Kohli खराब कप्तान है। तो वहां पर जो ट्रांजिशन हुआ, ये ट्रांजिशन इस वजह से हुआ कि Virat Kohli के नाम ipl में एक भी ट्रॉफी नहीं रही है। वहीं अगर rohitsharma की बात करें तो उनके नाम 5 ट्रॉफी रही है, जिस कारण से बीसीसीआई ने फैसला लिया कि भैया Virat Kohli से बेहतर कप्तान है rohitsharma। अब Virat Kohli बुरे हैं या अच्छे हैं वो अलग बात है, लेकिन हमारे पास एक विकल्प है कि विराट से बेहतर कप्तान चुनने का। क्यों, किसके आधार पर? कि ipl में रोहित के नाम 5 ipl ट्रॉफीज हैं। तो अब ये जब ट्रांजिशन का एक और वक्त आ गया है, rohitsharma का उम्र हो चला है, अब ये सोचा जा रहा है कि कब तक आखिर रोहित कब तक खेलेंगे, उनका अंतर्राष्ट्रीय कैरियर क्या है, rohitsharma चैंपियंस ट्रॉफी खेलेंगे अगला कि नहीं खेलेंगे, rohitsharma अगला World Cup खेलेंगे या नहीं खेलेंगे, ये तो बात का सवाल ये निशान है। लेकिन ये सब मानकर चल रहे हैं कि ये T20WorldCup rohitsharma का आखिरी World Cup होगा। हाँ, rohitsharma उसके बाद अपने आप को फिट रखने का प्रयास करेंगे कि भैया अगले ओडीआई World Cup तक खेल लिया जाएगा, लेकिन ये rohitsharma खुद फैसला लेंगे कि ये T20WorldCup आखिरी होगा, क्योंकि T20 ही एक ऐसा फॉर्मेट में है जहां पर आप युवाओं को मौका देने का प्रयास करते हैं और इसमें रोहित भी थोड़ा सा भी जिद, जिद नहीं करने वाले हैं, वो खुद स्टेप अप करेंगे और कहेंगे नहीं भैया ये आखिरी World Cup है, मैंने बहुत प्रयास कर लिया, अब दूसरे युवाओं को मौका दिया जाना चाहिए। तो T20 फॉर्मेट का भारतीय टीम का अगला कप्तान बदलने वाला है इस World Cup के बाद, वो श्योर है बदलेगा ही बदलेगा, चाहे रोहित जीते चाहे रोहित हारे, उससे फर्क नहीं पड़ता है। तो यहां पर अब सवाल उठता है कि भारतीय टीम का कप्तान कौन होगा। और अगर हम IPL 2024 से पहले की बात करें, अगर किसी से यह सवाल पूछा जाता तो एक थप्पड़ जोर से मारता, कहता क्या बात कर रहे हो, हार्दिक के अलावा कौन होगा। क्योंकि हार्दिक के ipl जर्नी की बात करें तो वहां पर उन्होंने दो ipl टॉप, दो ipl के संस्करणों में कप्तानी की हुई है गुजरात की, एक में ट्रॉफी जिताई है, एक में फाइनल तक का सफर पहुंचाया और वो भी किसी तरीके से हारे।
तो सब यही मानकर चल रहे थे, सब ठान कर चल रहे थे। और जब रोहित ने टी ट्वेंटी फॉर्मेट से आराम भी लिया था तो हार्दिक ही अगुवाई करते हुए भारतीय टीम की नजर आ रहे थे। वहां पर उससे पहले पंत को दावेदारी थमाई गई, उनके अंदर इन्वेस्टमेंट किया गया, लेकिन वो पंत हुनर नहीं दिखा पाए कप्तानी में, जिस कारण से ऐसा लगा कि नहीं पंत अच्छे विकल्प नहीं है, हार्दिक अच्छे विकल्प हैं, क्योंकि उन्होंने ipl के संस्करणों में अच्छी कप्तानी की है और गुजरात को एक ipl ट्रॉफी भी जिताई है, एक में फाइनल तक का सफर पहुंचा है। लेकिन जैसे ही ipl 2024 आगाज हुआ और आगे बढ़ता जा रहा है गुरु, यहां पर दावेदारी भारतीय टीम की कप्तानी की बदलती जा रही है। ipl 2024 से पहले सबसे बड़े दावेदार है, यूं कहें कि अगर rohitsharma कप्तानी छोड़ते तो hardikpandya का चुना जाना तय था, लेकिन ipl 2024 के हुए इन मुकाबलों ने यह दिखाया है, यह दर्शाया है, यह बताया है, यह जताया है कि hardikpandya चिट्ठी वाले कप्तान थे। उनको नेहरा जी चला रहे थे, उनको नेहरा जी सुझाव दे रहे थे। नेहरा की सोच थी कि गुजरात फाइनल तक का सफर पूरा की, दो संस्करणों में एक में विजेता भी बनी है। लेकिन क्योंकि ipl 2024 में अगर हम मुंबई इंडियंस की बात करें तो वहां पर उतनी तगड़ी टीम आप कभी भी ipl के किसी संस्करण में नहीं बना सकते, क्योंकि अगर इस टीम पर आप नजर डालो तो rohitsharma, Ishan Kishan दोनों का बल्ला बोल रहा है। फिर नंबर 3 पर आ जाओ तो वहां पर सूर्या भाऊ T20 के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज, 4 पर तिलक वर्मा, 5 पर hardikpandya, 6 पे टिम डेविड, 7 पे रोमारियो शेफर्ड, यानी कि इससे खतरनाक बल्लेबाजी विभाग किसी भी टीम में आप नहीं पा सकते हैं। उसके अलावा गेंदबाजी विभाग की बात करें तो उसमें भी काबिलियत है, दमखम है, और अगर आप गेंदबाजी विभाग में सिर्फ एक नाम ले लेंगे तो उतना घातक गेंदबाजी विभाग किसी का, किसी के पास नहीं होगा। उसका नाम है जसप्रीत बुमराह। 4 ओवर में तो कोई कुछ करने ही नहीं वाला है, उन्हीं के 4 ओवर से अपोजिशन डर जाएगा, सहम जाएगा और बाकी गेंदबाज चढ़कर खे-, खेलना शुरू कर देंगे, चढ़कर गेंदबाजी करना शुरू कर देंगे। तो इतनी बेहतरीन ऑन द पेपर टीम होने के बाद अगर मुंबई इंडियंस के आंकड़े पर नजर डालेंगे ipl 2024 में तो 6 मुकाबले खेले, 2 में जीत, 4 में हार, और जो 2 मुकाबले में जीत आई है वो दिल्ली कैपिटल्स जब अपने बुरे दौर से गुजर रही थी। RCB टीम, आप उनकी स्थिति पर स्थिति समझ ही सकते हैं क्या है। तो ऐसी कप्तानी रही हार्दिक की। उनके लिए गए फैसलों पर भी काफी सवालिया निशान खड़े हुए। मफाका को शुरुआती 2 मुकाबलों में खिलाना और उनको एक्सटेंडेड रन देना पहले मुकाबले में बुरे दौर से गुजरने के बाद, रोमारियो शेफर्ड को बैठाए रखना, और रोमारियो शेफर्ड आपको बल्लेबाजी विकल्प भी देते हैं और वो कभी भी किसी भी दिन मफाका से बेहतर गेंदबाजी कर सकते हैं, आपको 4 ओवर का कोटा वो पूरा करके दे सकते हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें तो बुमराह का सही तरीके से शुरुआती मुकाबलों में प्रयोग न कर पाना, अपने आकर गेंदबाजी करना, शुरुआती ओवर्स में रन लीक करना, और उसके अलावा शुरुआती मुकाबलों की बात करें तो प्लेइंग 11 भी सही से नहीं चुन पा रहे थे। ल्यूक वुड आए, ल्यूक वुड को मौका दे दिया गया पहले ही मुकाबले में। यह बात तो अलग ही लेवल की लगी कि जो ल्यूक वुड बहुत से साधारण गेंदबाज हैं, उनको आप किस बेसिस पे, किस बुनियाद पर खिला देते हो? फिर मफाका को उनके रिप्लेसमेंट के तौर पे लाना, जो रिप्लेसमेंट उनके नहीं मतलब एडिशनली स्क्वाड में जोड़े गए, फिर उनको मौका दे देना। ये बातें, ये फैसले अब हार्दिक Pandya के कप्तानी को कटघरे में लाकर खड़ी कर दी हैं। और जो हार्दिक Pandya कप्तानी के प्रेशर में आते हुए जा, आते हुए जा रहे हैं, क्योंकि यहां पर मुंबई इंडियंस की कप्तानी करना प्रेशर क्यों मैं बोल रहा हूं, आप कहेंगे क्यों गुजरात में थे तो कप्तानी का प्रेशर नहीं था। देखिए, एक्सपेक्टेशन का प्रेशर होता है। मुंबई इंडियंस एक बहुत बड़ी फ्रेंचाइजी है। मुंबई इंडियंस एक ऐसी फ्रेंचाइजी है जो पांच पांच ipl ट्रॉफी जीत चुकी है। जब गुजरात टाइटंस की कमान हार्दिक Pandya को मिली थी पहले संस्करण में, गुजरात टाइटंस ने एक भी ट्रॉफी नहीं जीती थी, या यूं कह सकते थे वो उनके ipl का आगाज था। तो वहां पर जब गुजरात की बात करें तो एक्सपेक्टेशंस नहीं थे, प्रशंसक भी उतने नहीं थे उनके पास, तो आए निडर निर्भीक तरीके से कप्तानी की, दबाव नहीं था, हाँ चले गए फाइनल में, जीत भी लिया। फिर दूसरे में थोड़ा सा एक्सपेक्टेशंस आए, लेकिन बहुत ज्यादा अभी भी एक्सपेक्टेशंस नहीं थे कि चलिए अभी तो पिछला जीता ही हुआ, अगर इसमें नहीं भी जीतूंगा तो बहुत मेरा थू-थू नहीं होने वाला। लेकिन मुंबई इंडियंस की कमान थमाना, मुंबई इंडियंस की कप्तानी करना अलग एक्सपेक्टेशंस लाता है, अलग दबाव लगा लाता है, और उस दबाव में हार्दिक Pandya के बल्लेबाजी पर प्रभाव पड़ रहा है, उनकी गेंदबाजी पर प्रभाव पड़ रहा है, उनकी कप्तानी अब कटघरे में आकर खड़ी हो गई है। तो अब ये जो दावेदारी है वो बदल चुकी है। अब जो दूसरा विकल्प है वो तैयार हो चुका है। ऋषभ पंत की बात करें तो भैया दिल्ली कैपिटल्स टीम बहुत ऑन द पेपर मजबूत नहीं है। Delhi Capitals team auction table में फेल हुई थी। दिल्ली कैपिटल्स के पास बहुत बड़े बड़े खिलाड़ी नहीं है, उसमें ऋषभ पंत एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो भारतीय टीम की कह सकते हैं बैकबोन है, और स्पिन का उनके पास कोई बेहतर खिलाड़ी नहीं है। उसके बावजूद ऋषभ पंत की बात करें तो वो अभी एक्सीडेंट से वापसी करके आ रहे हैं। पिछले कई तेरह महीने से उन्होंने cricket तक बल्ला तक नहीं थामा हुआ है, और वो टीम अगर इस वक्त छठे पायदान पर आ पा, पा रही है अपने आप को, वो टीम अगर गुजरात को 89 के स्कोर पर ऑल आउट कर दे रही है, वो टीम नौ ओवर में मुकाबला जीत जा रही है, मतलब उस टीम के कप्तान में दमखम है, काबिलियत है। और अगर बात करें ऋषभ पंत के कप्तानी की तो बहुत बेहतर दिखे हैं, उनके फैसले सटीक होते हुए दिखे हैं, बॉलिंग चेंजेज सफल होते हुए दिखे हैं। उससे भी बड़ी बात और खास बात कि इस लिमिटेड टीम से, लिमिटेड कैपेबिलिटी वाली टीम से वो मैक्सिमम निकाल पाए हैं अभी तक अपने खिलाड़ियों से। चाहे हम पृथ्वी शाह की बात कर लें, शाह आउट ऑफ फॉर्म थे, इन फॉर्म आ गए। फिर उसके बाद बात करें अभिषेक पोरल से, उनका बेस्ट निकलवाना, उसके बाद खुद ऋषभ पंत का बेस्ट आना, क्रिस्टियन स्टब्स का बेस्ट आना, तो ये दर्शाता है, ये दिखाता है कि लिमिटेड सोर्सों से आप कैसे उनका बेस्ट निकलवा सकते हैं, वो ऋषभ पंत को पता है। और अगर हम गेंदबाजी विभाग पर भी नजर डालें तो बहुत लीदल गेंदबाजी विभाग नहीं है। ईशांत शर्मा विलुप्त हो चुके थे, लेकिन फिर से ईशांत शर्मा का आना, कुलदीप यादव का रिवाइवल हुआ है तो उसमें ऋषभ पंत का बहुत बड़ा हाथ है। फिर अगर बात करें तो मुकेश कुमार, खलील अहमद, तो एक ऐसा पेस अटैक है जिसको आप नॉर्मल नॉर्मल कह सकते हैं, बहुत बेहतरीन पेस अटैक या बहुत बेहतरीन स्पिन गेंदबाजी नहीं है इनकी।
तो भैया ऐसे लिमिटेड रिसोर्सेज से आप अगर बेस्ट निकलवा सकते हो, आप बॉलिंग चेंजेस कर सकते हो, विपक्षी टीम को 89 पर ऑल आउट कर सकते हो और अपने टीम का कमबैक करा सकते हो ऐसी स्थिति, ऐसी परिस्थिति से जहां पर आपकी टीम 280 प्लस रन खर्च करके आई है। तो ये दिखाता है कि ये जो ऋषभ पंत है इसमें लीडरशिप क्वालिटी है, ये अपने टीम को यूनाइट कर सकता है, अपनी टीम को एक साथ लेकर चल सकता है। अगर आपकी टीम चोटों से जूझ रही है उसके बावजूद भी अपनी टीम में मोटिवेशन, ऊर्जा भर सकता है, तो आप अच्छे लीडर कहलाते हैं। क्योंकि ये टीम चोटों से जूझ रही है। ये टीम हैरी ब्रुक को ऑप्शन टेबल पर ली थी, लेकिन हैरी ब्रुक ने अपना नाम ले लिया वापस, वहां पर स्ट्रेटजी डगमगाई। फिर उसके बाद इस टीम में लुंगी एंगीडी थे, लुंगी एंगीडी थे, उन्होंने अपना नाम वापस लिया, वहां पर स्ट्रेटजी डगमगाई। इस टीम में एनरिक नॉर्किया थे, तो चोट से आने के बाद उतना बेहतरीन नहीं दिख रहे हैं, वहां पर इनकी स्ट्रेटजी डगमगाई। इस टीम में डेविड वार्नर थे, चोट के कारण पिछला मुकाबला नहीं खेले। इस टीम के सबसे बड़े अस्त्र मिचेल मार्श, वो आउट ऑफ फॉर्म थे, फिर चोटिल भी हो गए, तो स्ट्रेटजीज डगमगाई है इस टीम की। इस टीम का लक और यूं कहें सूरत हाल अच्छा नहीं दिखा है, लेकिन ऋषभ पंत की कप्तानी ने इस टीम को संभाले रखा और इस वक्त वो पॉइंट टेबल पे छठे स्थान पे हैं, छह मुकाबलों में जीत अर्जित कर ली है। और जिस हिसाब से दिल्ली कैपिटल्स आगे बढ़ रही है, ऐसा लग रहा है वो ipl 2024 के प्लेऑफ में जरूर जगह बना पाएंगे। और ऋषभ पंत की कप्तानी काबिले तारीफ हो रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। बहुत ही एनिमेटेड दिख रहे हैं, अपने बॉलिंग चेंजेस बहुत सही तरीके से कर रहे हैं। उसके अलावा उसकी उससे बड़ी बात, उससे खास बात कि अपने लिमिटेड रिसोर्सेज से बेस्ट निकलवाना ही जानते हैं, जिस कारण से ऋषभ पंत अब बहुत प्रमुख कंटेंडर हो गए। ये अलग ऋषभ पंत हैं एक्सीडेंट के बाद। पहले ही जो ऋषभ पंत बहुत सारी गलतियां करते थे, जो ऋषभ पंत बचपना कर जाते थे, वो ऋषभ पंत अब सीरियस हो गए हैं, अब गलतियां कम करते हैं, अपनी गलतियों से सीख लेना सीख गए हैं। और ये सौरव गांगुली ने भी बात बोली है। तो ऋषभ पंत बतौर कप्तान, बतौर खिलाड़ी, बतौर विकेटकीपर बहुत सुधार कराए हैं। और शायद अब ipl 2024 के बाद जो वर्ल्ड कप की टीम जाएगी वहां पर उपकप्तान आपको बदलता हुआ दिख सकता है। और जब rohitsharma रिटायर होंगे T20 फॉर्मेट से, तो वहां पर भारतीय टीम का कप्तान भी बदलता हुआ दिख सकता है। जो hardikpandya प्रमुख उम्मीदवार थे, अब ऋषभ पंत उस दौड़ में आ चुके हैं और सबसे पहले नंबर पर आ चुके हैं। ये बड़ा फैसला T20WorldCup के दृष्टिकोण से लिया जा सकता है, ऋषभ पंत को उपकप्तान बनाकर और hardikpandya से उपकप्तानी छीन जा, छीनी जाकर, छीनी जा सकती है। तो यह फैसला आ सकता है। हाँ, इसके अलावा अगर रेस की बात करें तो केएल राहुल एक अच्छे कप्तानी विकल्प हैं, अच्छी कप्तानी करते हैं, शांत स्वभाव के हैं, कूल एंड काम है, लेकिन भैया T20 फॉर्मेट में उनका स्थान नहीं तय हो पा रहा है, जिस कारण से राहुल रेस से बाहर हो जाते हैं। Gill को बहुत कुछ सीखना है, संजू सैमसन पर बीसीसीआई उतना भरोसा नहीं जताती है, जिस कारण से आप मानकर चलिए कि अब हार्दिक वर्सेस ऋषभ पंत की लड़ाई में ऋषभ पंत थोड़ा सा आगे निकल चुके हैं hardikpandya के मुकाबले। देखना दिलचस्प रहेगा कि मुंबई का आगे आने वाला सफर कैसा होता है। अगर मुंबई इसी तरीके से धरातल पर गिरती जाएगी तो फिर भैया बड़ा फैसला T20WorldCup से पहले भारतीय कप्तानी को लेकर लिया जा सकता है। कमेंट सेक्शन में कमेंट दाग दीजिएगा कि rohitsharma के बाद भारतीय टीम का टी ट्वेंटी फॉर्मेट का कप्तान कौन होगा। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।